सो गाइस, हम अपने Computer पे आ चुके हैं और S A D P tool open किया तो यहाँ पे आईपी दिख जाएगी। तो वन की सीरीज में हमारे आईपी है कैमरे की। तो यहाँ नेटवर्क में जाएंगे, ओपन नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग में जाएंगे, ईथरनेट पे क्लिक करेंगे, चेंज एडाप्टर ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे ईथरनेट पे राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज़ पे जाएंगे, T C P I P select करके यहाँ पे आईपी आपको असाइन करना पड़ेगा। वन की सीरीज में है तो वन की सीरीज में और जीरो की सीरीज में है तो जीरो की सीरीज में। तो यहाँ पे हम एक्सप्लोरर ओपन करेंगे या माइक्रोसॉफ्ट एज ओपन कर लेंगे। आई टैब वाला वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एज ओपन करेंगे। तो माइक्रोसॉफ्ट एज ओपन हमने कर लिया। यहाँ पे आईपी डालेंगे, जिस कैमरे को हमें लॉगिन करना है उस कैमरे की हम यहाँ पे आईपी डाल देंगे। तो यहाँ पे हमारा जो कैमरे का पेज ओपन हो गया। यूजर नेम एडमिन, जो पासवर्ड आपने बनाया होगा फर्स्ट टाइम इनिशियलाइज करते समय वो पासवर्ड डाल के लॉगिन पे क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो कैमरे का जो पेज है ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे लाइव व्यू पे आपका पहला ऑप्शन होता है, सेकेंडरी जो ऑप्शन होता है कॉन्फ़िगरेशन का होता है। तो कैमरा यहाँ पे हमारा लाइव हो चुका है। तो अगर आपको डेट और टाइम चेंज करना है या आईपी चेंज करनी है तो आप कॉन्फ़िगरेशन से सारी चीज़ें आप चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ हमारे भाई साहब बैठे हुए हैं, कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे उसके बाद तो यहाँ पे सिस्टम सेटिंग होती है सबसे पहले। उसके बाद आप देखेंगे तो टाइम और टाइम सेटिंग का ऑप्शन होता है। यहाँ पे टिक करेंगे सिंक विथ पीसी, पीसी से सिंक कर जाएगा Computer से, सेव करेंगे। उसके बाद फिर से हम लाइव में जाएंगे तो कैमरा यहाँ पे हमारा चल रहा है।